यवतमाल जिले के दिग्रस शहर में अंग्रेजी मीडियम स्कूलों की मनमानी थमने का नाम ही नहीं ले रही है। राज्य शिक्षा विभाग के आदेश के बाद भी स्थानीय शिक्षा विभाग ने आगामी 30 जून के पहले स्कूलें शुरू न करने के स्पष्ट दिशा निर्देश जारी किए थे। बावजूद इसके शहर में धड़ल्ले से अंग्रेजी मीडियम की स्कूलें शुरू है। पेश है दिग्रस से संवाददाता जुबैर खान की ये खास रिपोर्ट।
स्क्रीन पर नजर आ रहा यह विद्या निकेतन अंग्रेजी मीडियम स्कूल दिग्रस शहर का है। सोमवार 26 जून को स्कूल छूटने के बाद इस विद्यालय के विद्यार्थी अपने घर लौट रहे हैं। हालांकि राज्य शिक्षा विभाग के आदेश के बाद हाल ही में यानी 16 जून शुक्रवार को स्थानीय शिक्षणाधिकारी ने स्कूलें न शुरू करने के संदर्भ में परिपत्रक जारी किया था। इस संदर्भ में INBCN चैनल ने भी इस महीने में लगातार खबरें जारी कर नियमों का उल्लंघन कर स्कूलों को शुरू रखने वाले निजी स्कूल प्रबंधनों की मनमानी उजागर की थी। इन खबरों के बाद और परिपत्रक जारी होने के पश्चात निजी स्कूलों के मुख्याध्यापकों ने INBCN news चैनल को बताया था कि वे 30 जून के पहले स्कूलें शुरू नहीं करेंगे, लेकिन वादा खिलाफी करते हुए फिर से कुछ स्कूलों ने अपनी मनमानी शुरू कर दी है और इसी मनमानी में चूर होकर वे विद्यार्थियों को स्कूल में बुला रहे हैं, जिससे साफ हो जाता है कि इन स्कूलों को न तो किसी आदेश की परवाह है और न ही सरकारी दिशा निर्देशों का सम्मान ये करना चाहते हैं। एक तरफ इन स्कूलों की मनमानी का एक कारण आगे बने रहने और अव्वल आने की होड़ से उपजा अहंकार भी है, जिसकी इन्हें लत लग चुकी है, तो दूसरी तरफ शिक्षा विभाग की अजीबोगरीब नीतियां भी इसके लिए जिम्मेदार हैं, क्योंकि सब कुछ जानते बूझते हुए भी बगैर किसी पुख्ता शिकायत के इन स्कूलों को नोटिस जारी नहीं किया जाता। कार्रवाई तो दूर की बात है। यही वजह है कि सारे नियम कायदों को सिरे से खारिज करते हुए शिक्षा के ठेकेदारों का यह गोरख धंधा धड़ल्ले से जारी है। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।